तो फाइनली मैं 84 कुटिया पहुंच चुका हूं। ये है 84 कुटिया का फ्रंट गेट। वैसे दो गेट हैं लेकिन पीछे वाला गेट अलाउ नहीं करते। ये है फ्रंट गेट जो कि parmarth niketan के जस्ट बैक साइड पर है। तो यहाँ से आप जो है आराम से एंट्री पा सकते हैं। और अगर आप गाड़ी में हैं तो गाड़ी भी आपको यहीं पार्क करनी है। इसके अलावा अगर आप टू व्हीलर्स में हैं तो टू व्हीलर्स भी आपको यहीं पर पार्क करना होगा। टिकट मैंने ले चुका हूँ, 150 रुपये का टिकट है। अगर आप इंडियन हैं, अगर आप भारतीय हैं और अगर आप foreigners हैं तो वो 750 का आपका टिकट मिलेगा। यहाँ से टिकट लेकर अब हम चलते हैं 84 कुटिया की सैर पर।
Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together.
तो फाइनली 84 कुटिया के मेन गेट तक मैं पहुंच चुका हूं। यहाँ से जो है हो जाएगी 84 कुटिया की एंट्रीज़, और बाहर से ही आप देख सकते हैं कि जो 84 कुटिया है यानी meditation caves हैं, छोटी छोटी कुटियाज हैं, कितनी खूबसूरत लग रही हैं। बहुत ही कम रास्ता था, 500 मीटर का, थोड़ी सी चढ़ाई थी लेकिन रास्ता बहुत छोटा था। और फाइनली हम लोग उसके गेट तक पहुँच चुके हैं।
It's so beautiful, you and me, we meant to be in the great outdoors, forever free.
84 कुटिया के अंदर आते ही सबसे आगे आपको मिलेगी 84 कुटिया की कैंटीन, जो कि हाल ही में खुली थी लोगों के लिए और काफ़ी स्वादिष्ट वहाँ का खाना भी, ऐसा मैंने सुना है कि खाना अच्छा है वहाँ का। और बाकी मेरे लेफ़्ट हैंड साइड आप देख सकते हैं कि छोटी छोटी जो कुटियाज़ हैं वो कितनी प्यारी लग रही हैं, कितनी खूबसूरत लग रही हैं।
Sometimes you need to go and take a step back
और मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो रखा हूँ इनको अंदर से देखने के लिए। और ज़रा मुझे इनको अच्छे से महसूस करना है कि ये क्यों फेमस हैं, क्या इनकी खासियत है।
to see the truth from a distance you can
तो आप यार वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए।
You and me, we're meant to be.
जब आप 84 कुटिया से घूमते घूमते अंदर की तरफ जाओगे तो अंदर आपको एक बड़ी सी इमारत मिलेगी, कम से कम 4 मंजिला, जो आप मेरे पीछे देख सकते हैं।
ये काफ़ी फेमस है पूरी 84 कुटिया के अंदर और लोग इसको यहाँ भी स्पेशली इसको भी देखते हैं। इसका नाम है आपका आनंद भवन या फिर सिंधी भवन। तो अंदर से ये काफ़ी खूबसूरत है ऐसा कहते हैं। तो चलिए देखते हैं अंदर से क्या इसके कुछ खास है और क्यों ये इतना फेमस है। तो हम लोग आ चुके हैं इस भवन के अंदर, 4 मंजिला इमारत के अंदर। लाइट की कोई प्रॉपर सुविधा नहीं है तो थोड़ा सा अंधेरा सा है, लेकिन काफ़ी बड़ा है। और कमरों की बात करें तो लगभग 50 से 60 कमरे यहाँ पर हैं छोटे छोटे से। ये शायद उन लोगों के रहने के लिए था जो यहाँ योग और meditation सीखने के लिए आते थे। अंदर से ये काफ़ी खूबसूरत है, काफ़ी बढ़िया है और इनको देख के उम्मीद कर सकते हैं कि आज से पहले कुछ साल पहले तक तो यहाँ फ़िलहाल सब कुछ ठीक ही था, लेकिन जब से इनको आम लोगों के लिए खोला है तो कुछ शरारती पर्यटक हैं, कुछ टूरिस्ट हैं जिन्हें किसी न किसी बात का फ्रस्ट्रेशन रहता है, तो अपनी प्रेमिका या अपनी प्रेमी का नाम यहाँ पे जन्म कुंडली के साथ लिख के चले गए हैं यहाँ की दीवारों पे, जिससे यहाँ की जो दीवार है वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो चुकी है अब। और क्योंकि कुछ पेंटिंग्स हैं जो फॉरेनर्स ने बनाई हैं या कुछ NGOs बनाती हैं, वो काफ़ी खूबसूरत है, उससे यहाँ की एक अलग पहचान मिलती है। लेकिन कुछ लोग हैं, पता नहीं क्या प्रॉब्लम है, लेकिन उन्होंने यहाँ की दीवारों को बहुत ही गंदे तरीके से उलटपटांग चीज़ें लिखी हुई हैं। मैं आपको दिखाता हूँ कि उन्होंने क्या क्या लिखा है। तो ये यहाँ के कमरे हैं और यहाँ से इनकी छत में जाके देखते हैं कि ऊपर क्या कुछ खास है। थोड़ी सी लाइट की यहाँ पे कमी है, लेकिन जैसे जैसे ऊपर जा रहे हैं तो शायद उम्मीद है कि रोशनी जो है वहाँ हमें मिल ही जाएगी। तो मैं पहुँच चुका हूँ 84 कुटिया की छत में और छत में फ़िलहाल तो रौनक काफ़ी है क्योंकि जो यहाँ पे फॉरेनर्स है वो भी यहाँ पर हैं और जो यहाँ का व्यू है वो काफ़ी खूबसूरत है। तो अगर आप यहाँ आएंगे तो इस भवन के छत में भी जरूर आइए, क्योंकि छत से जो पीछे के पहाड़ आप देख रहे हैं, नरेंद्र नगर रेंज हो पूरी, काफ़ी खूबसूरत लग रही है और आप काफ़ी ज़्यादा इंजॉय करेंगे।
जब आप 84 कुटिया अच्छे से घूम रहे होंगे तो आपको एक बड़ा सा हॉल दिखेगा। एक्चुअली ये हॉल नहीं बल्कि एक आइडेंटिटी है यहाँ की, और यही इस हॉल के लिए जो है सबसे ज़्यादा जो है पर्यटक यहाँ पे पहुँचते हैं। इस हॉल की जो खासियत है वो ये है कि जो बीटल्स थे, जो बैंड है, उनकी यहाँ पे जो है पेंटिंग्स बनाई गई है और उन्हीं पेंटिंग्स को देखने के लिए यहाँ पे जो लोग हैं वो दूर दूर से पहुँचते हैं। वही पेंटिंग जो आप मेरे पीछे इस वक्त देख रहे हैं, और साथ में जो महेश योगी जी हैं उनकी भी तस्वीर यहाँ पे पेंट की गई है। अगर मैं आपको 84 कुटिया की कहानी के बारे में बताऊं तो माना जाता है ऐसा कि 1960s में महर्षि महेश योगी नाम के एक बहुत ही बड़े योग गुरु थे। उन्होंने जो है इस पूरे आश्रम के, इस पूरे क्षेत्र की जो है स्थापना की थी। और ये फेमस जो है स्पेशली beetles ashram इसका नाम इसलिए पड़ा क्योंकि 70s के दौर पे लंदन यानी यूके का एक ही बहुत ही फेमस बैंड जिसे beetels band के नाम से जो फेमस था वो यहाँ पे आए थे और स्वामी महेश जो योगी हैं उन्हीं के अंडर में रह के उन्होंने यहाँ पे योग सीखा था, योग किया था, meditation किया था। उस वक्त जो है उनके जो गाने थे वो काफ़ी फ्लॉप चल रहे थे, कोई भी एल्बम उनकी जो है सही नहीं चल रही थी। तो तब उन्होंने योग करके अपने माइंड को कंसंट्रेट किया और जो छोटी छोटी कुटिया आप यहाँ पे देख रहे हैं इन्हीं में बैठकर उन्होंने अपने एक दर्जन से अधिक गाने लिखे जो कि बाद में वर्ल्ड फेमस हुए। तो तब से ये जगह जो है beetels ashram के नाम से काफ़ी ज़्यादा फेमस हो चुकी है। 84 कुटिया को फ़िलहाल तो हम एक फेमस स्पॉट के रूप में देखते हैं कि यहाँ foreigners घूमते हैं, यहाँ पे हम जैसे लोग, आप जैसे लोग घूमते हैं, दिन भर फ़ोटोशूट करते हैं और इन दीवारों की पेंटिंग देख के काफ़ी <laughs> एक्साइटेड हो जाते हैं। एक्चुअली मैं जिस आदमी ने, जिस योग गुरु ने इस स्थान की नींव रखी थी, जिन्होंने इस जगह को बनाया था, महर्षि महेश योगी की मैं बात कर रहा हूँ, उनकी एक तस्वीर यहाँ पे मुझे मिली है, बहुत ही खूबसूरत है, पेंट करके बनाई गई है और जिसने भी बनाई है उसने अपना नाम तो नहीं लिखा, लेकिन ये उसकी जो कलाकारी है ये आप देख सकते हैं कि कितनी फेमस पेंटिंग उन्होंने जो है यहाँ पे बनाई है। और इस पेंटिंग को देख के जो हम समझ सकते हैं महर्षि महेश योगी का रूप किस तरह का था, किस तरह के वो योग गुरु थे। तो ये है उनकी एकमात्र तस्वीर यहाँ पे। तो फाइनली 84 कुटिया जिस चीज़ के लिए फेमस है, 84 caves का नाम जिस चीज़ के लिए है, उन 84 caves के बीच में पहुंच चुका हूँ। ये है फेमस 84 कुटियाज़। छोटी छोटी कुटिया हैं जिनकी जो टोटल संख्या है वो 84 है, इसलिए यहाँ का नाम जो है 84 कुटिया रख दिया गया है, ऐसा मुझे लगता है। तो ये हैं वो छोटी छोटी कुटियाज़ आप देख सकते हैं मेरे पीछे, जो कि इतने खूबसूरत पत्थरों से बनाई गई है। आज से लगभग 50-60 साल पहले इनको बनाया गया था और अभी तक जो है काफ़ी मजबूत हैं। रंग इनका जो है निकल चुका है, काफ़ी थोड़ा सा हालत इनकी ख़राब हो चुकी है अंदर से, लेकिन बाहर की जो मजबूती है वो अभी भी यहाँ देखने को मिल सकती है। तो चलिए अंदर जाके देखते हैं और महसूस करते हैं कि क्यों इनको बनाया गया था, क्या इनको बनाने के पीछे के कारण थे और किस तरह अंदर का एक अनुभव है जो हम अंदर जाके इनका देखेंगे। तो मेरे पीछे ये है meditation हाउस, छोटी सी कुटिया। इसके अंदर जाके देखते हैं कि अंदर क्या कुछ खास है, क्योंकि बाहर से तो दिखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। और आप नोट करेंगे कि इनके यहाँ पे जो है इनके नंबर भी लिखे गए हैं कि ये कौन से नंबर का है। ये <laughs> आपको उल्टा दिख रहा है लेकिन 19 नंबर का है। टोटल 84 ऐसी छोटी छोटी caves हैं। तो चलिए इनके अंदर जाके देखते हैं कि अंदर से कैसा है, क्यों ये खास हुए थे। तो अगर इनके अंदर हम घुसे हैं तो अंदर से ये वाकई काफ़ी खूबसूरत है। बहुत ही छोटा सा रूम है, शायद योग करने के लिए है। जो योग साधक यहाँ पे थे वो यहाँ पे योग करते होंगे। बहुत ही प्यारा सा छोटा सा है, बिल्कुल जैसा घर होता है आज की डेट में हमारा आपका, बिल्कुल उसी घर की तरह है। और ख़ास बात यह है कि ये छोटा सा तो है लेकिन इसके ऊपर जाने के लिए सीढ़ियाँ भी हैं, मतलब कि ऊपर भी एक छोटा सा कमरा है। मतलब उस ज़माने में भी जो आर्किटेक्ट हैं उनके पास कमाल का दिमाग था कि छोटी सी ज़मीन में जो है उन्होंने दो मंजिला इमारत बना दी है। तो ये बहुत ही खूबसूरत है। चलिए ऊपर जाके देखते हैं कि ऊपर जो है कैसा है ऊपर वाला फ्लोर। और सीढ़ियाँ फिलहाल तो मजबूती लग रही हैं। ये हम आ चुके हैं ऊपर वाले फ्लोर में और ऊपर वाला फ्लोर भी बहुत ही छोटा सा, बहुत ही प्यारा सा और योग करने के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। यहाँ से बाहर निकलने के लिए भी है जिसमें हमको झुक के निकलना पड़ेगा क्योंकि छोटा सा दीवार। और फाइनली ये है छत, और छत से ना यकीन माने बहुत ही खूबसूरत व्यू है। खासकर जो ये छोटी छोटी कुटियाज हैं, meditation हाउस हैं, ये अंदर से भले ही थोड़े से अब बंजर जैसे हो गए हैं, लेकिन बाहर से जो इनकी मजबूती है, जो इनकी खूबसूरती है, वो अभी तक जस की तस है, वो कम नहीं हुई है। और सिर्फ यही नहीं बल्कि आप किसी भी meditation हाउस को देखोगे, किसी भी कुटिया को देखोगे तो बहुत ही खूबसूरत लगेगी। आप देख सकते हैं मेरे पीछे जो है दीवार बिल्कुल सही है, अभी तक पत्थर जो है बिल्कुल भी ख़राब नहीं हुए हैं, तो ये काफ़ी खूबसूरत है। एक से एक कुटिया है और एक से एक कुटिया की खूबसूरती। 84 कुटिया आज एक काफ़ी फेमस स्पॉट बन चुका है। <clears throat> 84 कुटिया आज एक बहुत फेमस स्पॉट बन चुका है ऋषिकेश का। और ना सिर्फ यहाँ के जो लोकल लोग हैं वो यहाँ पे आते हैं, बल्कि जो foreigners हैं वो यहाँ पे बड़ी संख्या में पहुँचते हैं। और कोई ऐसा सीज़न नहीं है कि जिस सीज़न में वो यहाँ ना आए, बल्कि जो गर्मियों का मौसम है, खासकर मार्च, अप्रैल, मई, जून, इस सीज़न जो होता है पीक होता है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा रश होता है। और उस वक्त जो क्राउड होता है यहाँ वो काफ़ी देखने लायक होता है। अभी दिसंबर है, थोड़ा सा जो भीड़ भाड़ है वो फ़िलहाल कम है यहाँ पे, लेकिन अगर आप मार्च अप्रैल के समय में आएंगे तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा क्राउड आपको देखने को मिलेगा। दोस्तों 84 कुटिया में घूमते घूमते अगर आपको थकान लग जाए, भूख लग जाए, तो उसके लिए आपको निराश होने की ज़रूरत नहीं है, ना ही कहीं रेस्टोरेंट देखने की ज़रूरत है, क्योंकि 84 कुटिया में 84 कैंटीन भी है। 84 कुटिया कैंटीन, जी हाँ, नाम से इस कैंटीन का नाम है। और ये है कैंटीन। यहाँ पे खाने के कुछ दाल चावल रोटी सब्जी तो नहीं मिल पाएगी, लेकिन अगर आपको सैंडविच या फास्ट फूड में अगर कुछ चाहिए तो वो आप यहाँ से ज़रूर ले सकते हैं। फ़िलहाल मैंने मैगी ली है और मैं जा रहा हूँ मैगी इंजॉय करने। तो दोस्तों उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो यार वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और लिंक को अपने दोस्तों में शेयर करें ताकि जो व्यूज़ हैं वो मिल सके वीडियोस को, वीडियोस जो है लोगों द्वारा पसंद की जा सके। और जहाँ तक बात इस जगह की है, 84 कुटिया जगह का नाम है और बहुत ही फेमस स्पॉट है ऋषिकेश में। जब आप ऋषिकेश आएंगे और 84 कुटिया अगर आप नहीं गए तो समझ लीजिए कि आपने ऋषिकेश जो है पूरे तरीके से नहीं देखा है। तो यहाँ आइए, वीकेंड पे आइए, छुट्टियों में आइए, अब सर्दियों की छुट्टियाँ हैं उसमें आइए, या गर्मियों की जो छुट्टियाँ पड़ेंगी उसमें आप आ सकते हैं। सस्ता किराया है और बहुत ही खूबसूरत इन्वायरमेंट है, बहुत ही प्यारी जगह है, खासकर वीडियो के लिए, फ़ोटोशूट के लिए, फैमिली के लिए। रेस्टोरेंट अंदर ही है, टॉयलेट अंदर ही है, आप पूरी तरह से एंजॉय कर सकते हैं। तो यार वीडियो को ज़रूर शेयर करिए और अगर चैनल में नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। चलिए मिलेंगे आपसे एक नई वीडियो के साथ।